कि दुपन हटा रेकिन दो मिनुट हो गया इसमें तेल छोड़ने लग गया अलू का तो मैंने गर्मसाला लेकर आई थे अभी इसमें थोड़ा से गर्मसाला एट कर देती हूं अर्म पसला डाला नहीं थे उस टाइम थेनी आज बजार लगी थी तो अहां को लेकर आई हूं अ आप लोग देते हैं पालक को तो अधिक सकते हो हरी हरी सबची अलू पलक की सबची जो मैं अपने इस टाइल से बना रहे खोल के दिखाते हूं आपको कैसा हो रहे है पांस मिनेट हो गया खोल के वीच वीच में देखना दो कि देख सकते हैं असे जैसको थोड़ा थेज कर देते हूं लगबगा बनी गया है तेल छोड़ने लगए तो रहसा पानी है इसको पानी को सुखाते हैं तक बने रहो पर मने गैस को कर दिया तेज और अभी खुले पकाएंगे जब तक इसका पानी नहीं सुख जाता है देख सकते हो बहुत आश्टी लग रहा है उबल रहा ह अभी तब तक हम आठा लगा लेते है यह काम तब मेरे क्टस जो में आ थिंग आज आ लूरे हैं पहाड़ी वाले पालक और आलू की सब्चि पीस्कह बनाएंगे अभी आलू वि बोइल करूंगी डी काट के डालूंगी को के अलूं। करना है पालक filing घृत अबनें अबनाते हैं पहाड़ी पालक कालु disorder जो मैं अपनी स्टाईल से बनाऊंगी भी साफ करते हो और अलूबोयल करते हrüंग तो कि आहिए पर ला रहे हो तब तक करके रखाया है दो फाग के आलू का आलू और वो पालक बनाएंगे तो यह सारे मैंने लस्टन थोड़ा सक लाल मिर्ची शाबुत और अध्रक मैंने और इधर कड़ा ही रख दिये तेल गरम होने के लिए आज तोड़ा गला खराब है तो कमी बोल रही हूं उखार भी रहा थ तो तेल गरम हो गया दुआ उखने तक इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा जीरा और यह लाल मिर्ची अध्रक लशन और प्यान डाल देते हैं अब इसमें मैंने प्यान जेट कर दिया इसको थोड़ा सा ढूनेंगे थोड़ा कलर चेंज हो जाए फिर बताती हूं प्यान के कलर है भून गिया है लगबघा गशी तेज ठोड़ा इसे क ₹21 आर चिलंगे हो गज्णिस, प्यानका जाए है फंसे िर फुच्छी और आब लाव चिलाते हो तो तो इसमें डाल देते हूं टामाटर यह मैंने एक तामाटर साथ के रखा था और साथ-साथ में लमक डाल देते हूं गला फ्राव है आजकर फोपी जो खाम चली रहा है अब इसको ढख देते हैं जैस लो करके तामाटर को पाप में देंगे अच्छे से तो मिन ठोगया है तो ढखन अटा कर देखते हूं गलिया नहीं टमाटर चेक करते हैं जल गया है गैस को कर देते हूं तेज और इसमें मसाला एक कर देती हूं इस थोड़े सा हल्बी कॉडर लाल मिर्ची नमक मैंने पहली डाल रखाया लेनिया कॉडर इसको अच्छे से मिलाएंगे अब ऐसे जूंते रहेंगे मसाला भूल जाएंगे अभी जरम मसाला भी लेके आई हूं बजार गई थी तो वहां से तब यो भी डालेंगे इसमें डाल देती हूं आलू जो मैंने वोइल करके छोटे-छोटा कार तक है दो फाकती है आलू का अब बालक लास्ट में डालेंगे कि इतनी पालक कम पकाऊँ उसकी कम पेस्ट आख जाधा पकाना नूंची है पालक को तुमने काट दिया है रोकिए अच्छे से उसको भी डालते है इस पालू का अच्छी से दून लेते है दो मिनित तक इसको ठक देते हूं गैसो कर देते तेल चोड़ने लग गया तो मैंने गर्म मसला लेके आई से थोड़ा से गर्म मसला एल्थ कर देती हूं अब इसमें हन डाल देते हैं पालक को हरी हरी सबजी आलु पालक की सबजी जो मैं अपने इस्टाइल से बना रहे हूं अपने प्रेसे भी बता रहे हूं अच्छा होता है अरी सबजी खाना अब इसको चला लेते हैं और ढख देंगे स्लो गया इसमें 10 मिनट तक आपको दिखाते हूं पिर 10 मिनट बाद खोल के दिखाते हूं आपको कैसे हो रहे हैं पांस मिनट हो गया खोल के बीच बीच में देखना रहे हैं देख सकते हैं अब तक इसका पानी नहीं सुख जाता है देख सकते हो बहुत आश्टी लग रहा है अभी तब तक हमाटा लगा लेते हैं हां तो मेरे गैस तेज कर दिया है अभी खुले पक्ताएंगे जब तक इ इस टाइम मैंने स्लो कर दिया था देख सकते हो बंद के त्यार हो रहा है अब इसमें पानी सुखने लगा है तो लास्ट में क्या करते हूं तेस्ट करने के लिए इसमें हलका सा मलाई डाल लेते हूं एक चमस ताकि और अच्छा लगे यह मेरा रेसेपी अभी आपको सब्छी बनके त्यार हो गए है और यशसेज बंद के और मैंने इसके रेसेपी आपको सेट करी दिए इसलिए मैंने आपको झिलीए रेसिप के मिलेगा यूट्यूब में फेस् había पन और यहां समय कैज कुस्पारया तो बनाना पढ़ता है कई लिए अग्व कि रहा आज की हमारी डिनर की सब्जी आलो पलक की सब्जी जो बीना पीसे जटपट बढ़ने वाला घर में जो मेरे स्टाइल की सब्जी है एक बार जरूर आप ट्राइ करें और तब तक के लिए क्या कहूंगी हम तो अभी खाना निखाएंगे अभी रोडी बना नहीं है दो तक लिए बाई गुड नाइट सुई ड्रीम कल मिलते हैं ओके